तो यहाँ पर इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टीसीएस की हायरिंग के बारे में। टीसीएस ने यहाँ पर हायरिंग निकाली है MSc, MCA, BTech वाले बच्चों के लिए एक हायरिंग निकाली है। दूसरी हायरिंग निकाली यहाँ पर graduates के लिए। तो जितने भी Graduation के बच्चे हैं उनके लिए उन्होंने एक दूसरी हायरिंग निकाली है। तो दोनों ही जॉब के बारे में हम इस पूरे वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। So hey guys, my name is Tushar Badeewal and you watching Tushar Badeewal YouTube channel. बिगर देरी करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो यहाँ पर टीसीएस ने एक हाई, दो हायरिंग यहाँ पर बेसिकली निकाल दी, उसी के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो बिगर देरी करते हुए सबसे पहली हायरिंग के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले जो हायरिंग इन्होंने निकाली है वो है TCS off campus for year of passing 2020 and 21 के बच्चों के लिए। ये फेज़ टू है यार, इसका फेज़ वन पहले निकल चुका है। अब यहाँ पर इन्होंने फेज़ टू निकाला है जिसकी लास्ट डेट सिक्सटीन्थ जनवरी 2022 तक है। तो काफ़ी टाइम है यार, अभी मैं यहाँ पर अभी लगभग एक महीना है सोलह जनवरी में, तो आपके पास काफ़ी टाइम है। बट मैं बोलूँगा जल्द से जल्द अप्लाई कर देना और प्रोसेस अपना स्टार्ट कर देना। आ, मतलब जैसे भी यार आपकी सहूलियत के हिसाब से आप देख लेना। बाकी एटीन्थ नवंबर 2021 से आ, आपका यहाँ पर टेस्ट इनका स्टार्ट हो गया है। अब जैसे ही आप अप्लाई करते हो उस हिसाब से वो आपका टेस्ट डिपेंड करता है। इंटरव्यू डेट आपकी अनाउंस होगी जब आपका टेस्ट रिजल्ट आ जाएगा। तो टेस्ट रिजल्ट के बाद में आपको ईमेल पे ही नोटिफिकेशन आ जाएगा कि भाई आपकी इंटरव्यू कब आपका शेड्यूल हुआ है। ठीक है, ये यहाँ पर फेज़ टू चल रहा है। सितंबर पे भी इन्होंने 2021 का off campus drive निकाला था, अच्छा रेस्पॉन्स इनको मिला था, इन्होंने इसलिए यहाँ पर फेज़ टू निकाला है जिसकी यहाँ पर लास्ट डेट जनवरी तक है। यहाँ पर जो कैंडिडेट्स एक्सेप्शनली अच्छा करेंगे उनको एक चांस मिलेगा, वो एलिजिबल होंगे यार advanced offer opportunity of TCS digital. तो टीसीएस डिजिटल से जो अपॉर्चुनिटी आपको मिलती है उसके लिए यहाँ पर एक्सेप्शनल कैंडिडेट यहाँ से चूज़ किए जाएंगे और उनको वहाँ पर मौका मिलेगा टीसीएस डिजिटल में। एलिजिबिलिटी जो कि मेन चीज़ है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो जैसे कि मैंने बताया था ये वाली जो जॉब पोस्ट है यहाँ पर BTECH वालों के लिए है, और अगर आप bca वाले हो, bsc वाले हो, बीए बीकॉम वाले हो तो आप एलिजिबल नहीं हो, पर अगर आपने MCA MSc कर रखा है तो आप यहाँ पर एलिजिबल हो। तो एलिजिबल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में इसमें BE BTech, ME MTech, MC और MSc वाले भी एलिजिबल है, बट Graduation वाले इसमें एलिजिबल नहीं है। Graduation वालों के लिए एक दूसरी हायरिंग है, उसके बारे में बताऊंगा। एक इंपॉर्टेंट नोट यहाँ पर यह है कि यहाँ पर 18 नवंबर से इनके जो भी इमीडिएट जॉइनर्स हैं उनको इनवाइट करना इन्होंने स्टार्ट कर दिया है। The test will be conducted in continuous batch depending on the date of your registration. तो यहाँ पर इनके कुछ बैचेस डिफाइंड हैं, जब भी आप यहाँ पर रजिस्टर करते हो उस हिसाब से आपके यहाँ पर टेस्ट शेड्यूल होंगे। तो वो आपके टेस्ट जो होते हैं वो कुछ बैचेज में होते हैं, तो वो सब आपको जानकारी ईमेल में मिल जाती है जब आप एक बार अप्लाई कर दोगे। Application process for TCS off campus hiring का जो है वो यहाँ पर ये है। स्टेप वन, आपको लॉगिन करना है TCS next step portal पे। यहाँ पर एक हाइपर लिंक क्रिएटेड है, अगर इस पर आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर सिंपल सा स्टेप्स आ जाएंगे और आपको यहाँ पर रजिस्टर करना है। स्टेप टू में आपको रजिस्टर एंड अप्लाई करना है TCS Hiring के लिए। तो जैसे यहाँ पर ये खुल चुका है, उसके बाद में आप यहाँ पर रजिस्टर नाउ करके रजिस्टर कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में scenario A, if you are a registered users kindly log in and proceed to complete the information. Upon submission kindly click on apply for drive. Scenario B में अगर आप एक नया यूज़र हो तो आपको रजिस्टर नाउ पे क्लिक करना है, चूज़ कैटेगरी करना है आपको आईटी, उसके बाद में आपको प्रोसीड करनी है फिल्स। तो यहाँ पर दोनों स्टेप यहाँ पर इन्होंने सिनेरियो बता दिए हैं। अगर आप न्यू यूज़र हो तो आप ये, अगर आप एक पुराने यूज़र हो तो आप ये सिनेरियो ए यहाँ पर आपके लिए है, अगर आप नए यूज़र हो तो आपके लिए सिनेरियो बी है, ठीक है। तो ज़्यादा कोई मुश्किल चीज़ नहीं है, सिंपल सा जैसे आप फेसबुक पे लॉगिन जब अकाउंट बनाते हो जो फॉर्म होता है सिंपल सा वैस, वैसा कुछ फॉर्म है, कोई इतना कोई मुश्किल नहीं है जिसमें आपको बेसिक अपनी डिटेल्स डालनी होती हैं, तो इतना कोई मुश्किल प्रोसेस है नहीं। स्टेप थ्री है टू कंफर्म योर स्टेटस। आपको हमेशा यहाँ पर स्टेप थ्री है कि आपको ट्रैक योर एप्लीकेशन का एक वहाँ पर ऑप्शन मिलेगा और वहाँ पर यहाँ पर ये चीज़ रिफ्लेक्ट होनी चाहिए कि अप्लाइड फॉर ड्राइव आ चुका है, तो इस हिसाब से आप अपनी ट्रैक कर सकते हो। To get test ready with TCS Resonance, आप यहाँ पर टेस्ट रेडी हो सकते हो। क्लिक here करोगे तो एक सेपरेट विंडो खुल जाएगी और फिर उसके बाद आप वहाँ पर प्रिपरेशन कर सकते हो। टेस्ट पैटर्न की अगर हम बात करें तो टेस्ट पैटर्न आपका ये रहने वाला है। इस वेबसाइट की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, तो वहाँ पर जाकर आप थोड़ा सा इसको गो थ्रू कर लेना। टेस्ट की जो एलिजिबिलिटी है वो यहाँ पर आप एक बार पढ़ लेना यार। मिनिमम जो मेन चीज़ है वो बता देता हूँ कि सिक्सटी परसेंट आपको चाहिए है in each of class tenth twelfth, और आपका जो भी Graduation है या post graduation examination is required, ठीक है। तो सब में भाई आपकी साठ परसेंट बननी चाहिए। गैप वगैरह यहाँ पर यहाँ पर अलाउड नहीं करते हैं। ट्वेंटी फोर मंथ्स इन्होंने लिमिट डाल रखी है। Work experience up to two years का आपका होना चाहिए, ठीक है। उससे ज़्यादा होगा तो ये फिर आप एलिजिबल नहीं हो। एज आपकी एटीन ट्वेंटी एट होनी चाहिए। एलिजिबल ये चीज़ें ये पहले ही बता चुके हैं। एफ ए क्यूज़ को भी यहाँ पे गो थ्रू कर लेना, यहाँ पर ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे क्वेश्चन आपके मन में आ रहे होंगे, जब आप इस एफ ए क्यू को यहाँ पर गो थ्रू करोगे बहुत सारे क्वेश्चंस ऑटोमेटिकली यहाँ पर आपके क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो अट्ठाईस यहाँ पर एफ ए क्यूज़ हैं, इनको पढ़ के आना। इंपॉर्टेंट नोट्स वाला भी एक सेक्शन है जिसको भी आपको पढ़ना है। यहाँ पर आपको नंबर मिल जाएगा, ईमेल आईडी मिल जाएगा, कोई दिक्कत हो तो आप यहाँ पर संपर्क कर सकते हो। इंपॉर्टेंट नोट्स जो हैं इनको भी भाई एक बार पढ़ लेना, ये भी एक ज़रूरी चीज़ें होती हैं। सो इन द मीन वाइल यार हम बात करते हैं इस वीडियो के स्पॉन्सर की, जो कि है यहाँ पर Relevel बाय अनअकैडमी। Relevel बहुत सारे यहाँ पर फ्री टेस्ट कंडक्ट कराते हैं, टेक्निकल रोल्स के लिए भी, नॉन टेक्निकल रोल्स के लिए भी। तो टेक्निकल के लिए पहले front end back end data analytics से रिलेटेड टेस्ट यहाँ पर उपलब्ध थे। अब यहाँ पर एक नया टेस्ट आ चुका है जो कि है फुल स्टैक डेवलपमेंट। तो डिस्क्रिप्शन में मेरी एक लिंक है, उस डिस्क्रिप्शन वाली लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करोगे आप यहाँ पर पहुँच जाओगे फुल स्टैक डेवलपमेंट वाली लिंक पे, ठीक है। आप इस टेस्ट के लिए यहाँ पर बुक योर फ्री स्लॉट करके रजिस्टर कर सकते हो। इसमें कौन-कौन सी यहाँ पर स्किल्स चाहिए, तो आपको प्रोग्रामिंग रिलेटेड, डेटा स्ट्रक्चर से related, code quality, H T M L, C S S and React J S plus Node dot J S, Python और जावा वाली यहाँ पर स्किल्स आपको आनी चाहिए।
उसके अलावा टेस्ट स्ट्रक्चर आपका फेज़ वन होगा जिसमें आपको डेढ़ सौ नंबर लाने हैं, फेज़ टू होगा जिसमें आपको सात सौ नंबर लाने हैं हज़ार में से, फेज़ वन में आपको डेढ़ सौ नंबर लाने हैं तीन सौ में से, ठीक है। उसके बाद में आपके यहाँ पर प्लेसमेंट का इंटरव्यू होगा। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है यार, अगर आपकी प्लेसमेंट इससे यहाँ पर लगती है तो आपको सी टी सी पचास लाख तक का मिल सकता है। चार सौ से ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर अवेलेबल हैं। थोड़ा सा आप यहाँ पे स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पर एक डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा जहाँ से आप अपना सिलेबस डाउनलोड कर सकते हो, कोड ऑफ कंडक्ट देख सकते हो, इंस्ट्रक्शन यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हो। इन तीनों चीज़ों को डाउनलोड कर लेना यार। एफ ए क्यूज़ भी यहाँ पर अवेलेबल हैं, जिसमें से सबसे पहला ये जो इंपॉर्टेंट एफ ए क्यू है वो है which company are hiring based on full stack development test and for what roles, ठीक है। तो उसमें पंद्रह से ज़्यादा कंपनीज यहाँ पर इंक्लूडिंग है, उन सारी कंपनीज के नाम यहाँ पर अवेलेबल हैं जो कि फुल स्टैक डेवलपर के रोल में आपको जॉब ऑफर्स देती हैं इस Relevel टेस्ट के थ्रू। उसके अलावा भी काफ़ी सारे यहाँ पर एफ ए क्यूज़ हैं जिनको आपको गो थ्रू करना है। तो डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर एक लिंक है, उस पर आप क्लिक कर सकते हो और आप सीधा यहाँ पर आ सकते हो और यहाँ पर अपना बुक योर स्लॉट फ्री पे क्लिक करके रजिस्टर कर सकते हो। तो अब बात करते हैं यहाँ पर दूसरी हायरिंग के लिए जो कि है graduates के लिए। तो about TCS BPS fresher hiring for 2022 pass outs. तो 2022 के जो है बच्चे, तो जो भी पास आउट हो रहे हैं 2022 में, उनके लिए यहाँ पर ये जॉब ऑफर है। Exclusive opportunity for arts, commerce and science graduates. तो किसी भी स्ट्रीम के हो यार, आप आर्ट्स से हो, कॉमर्स से हो, साइंस के हो और ग्रेजुएट हो रहे हो भाई 2022 में, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो बेसिकली सारे ही Graduation के बच्चे इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जो भी यहाँ पर अच्छी परफॉर्म करेंगे उनको यहाँ पर बिजनेस ऑपरेशन में काम करने का मौका मिलेगा, banking and finance services and insurance में कर, uh, काम करने का मौका मिलेगा, लाइफ साइंस से रिलेटेड रोल्स के लिए आपको यहाँ पर अवेलेबल होंगे, मौका मिलेगा काम करने का। एप्लीकेशन प्रोसेस इसका यहाँ पर डिफाइंड है, लॉगिन कर सकते हो आप, यहाँ पर क्लिक here करके रजिस्टर करना है आपको, ठीक है। उसके बाद में T C S B P S fresher hiring process, kindly register now, choose the category B P S, ठीक है। तो कैटेगरी आपको यहाँ पर बी पी एस वाली करनी है। उसके अलावा सबमिट योर एप्लीकेशन फॉर्म, उसके बाद में आपको सबमिट करना है फॉर्म को। For step by step guide click here, click here to mock test and prepare better for TCS. अगर आपको इसके लिए प्रिपेयर करना है तो क्लिक here, आप यहाँ पर हाइपरलिंक क्रिएटेड है, आप प्रिपेयर कर सकते हो। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप यहाँ पर एक बार देख लेना और इनका हेल्प डेस्क नंबर आप देख सकते हो स्क्रीन पे ये है। अगर कोई भी दिक्कत हुई आप ईमेल कर सकते हो, फ़ोन भी कर सकते हो। तो ये चीज़ें हैं। अब यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में हम बात करेंगे कि ये अपॉर्चुनिटी कितनी अच्छी है। एक इंपॉर्टेंट Detailed Analysis पे करेंगे, because job opportunity का मतलब ये नहीं है कि हम भाई किसी में भी अप्लाई कर दें, ठीक है। तो सबसे पहला जो मैंने यहाँ पर डिस्कस करी थी उसको थोड़ा सा एनालाइज करते हैं कि अगर उस पर हम अप्लाई करते हैं, क्या अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, पहले वो डिसीजन कैसे लें, ठीक है। तो वो आप यहाँ पर देख सकते हो। ये फेज़ टू है बेसिकली TCS Hiring का, ठीक है। यहाँ पर इसकी जो एलिजिबिलिटी है वो ये है कि M C M S C आपने करा हो, बी BTECH आपने करा हो, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो इसमें क्या हमें अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? तो बिल्कुल यार आप अप्लाई कर सकते हो अगर आपको TCS की कंपनी में जाना है। इसके लिए मैं आपको पर्सनली एक रिकमेंड करूँगा कि आप एक काम करो, लिंक्डइन पे ऐसे बंदों को ढूंढो जो कि ऑलरेडी यहाँ पर जा चुके हैं, उनके थोड़े से एक्सपीरियंस लो, उनसे बात करने की कोशिश करो, उनसे कनेक्शन बनाओ लिंक्डइन पे जाके और उनसे बात करो कि आगे जाके काम क्या-क्या करने को मिलता है, क्या अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं, क्योंकि वो इस प्रोसेस से गो थ्रू हुए हुए हैं तो उनको मालूम होगा। लिंक्डइन पे आपको उन बंदों को ढूंढना पड़ेगा और उनसे आप पूछ सकते हो, because वो एक सही, अ, बंदे हैं या फिर बंदी जो भी है, ही और शी कोई भी हो सकता है, आप उनसे जाके बात कर सकते हो और उनसे पूछो ये चीज़ कि भाई इसमें क्या होता है। मतलब ऐसा कभी भी गलती मत करना यार कि बस जॉब निकली अप्लाई कर दिया, TCS ने जॉब निकाली अप्लाई कर दिया। रिसर्च करो अच्छे से कि उस जॉब में होता क्या है, कोरा में जाके एक्सपीरियंस पढ़ो, ठीक है। आप यहाँ पर इसी टाइटल को सर्च कर सकते हो, TCS off campus hiring for, जाके आगे कोरा लगा देते हो तो कोरा पे आपको बहुत सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे जो लोगों, लोगों ने पूछे होंगे। वहाँ पर लोगों ने अपने एक्सपीरियंस से शेयर करे हुए होते हैं, जिन्होंने जो ऑलरेडी इसमें अप्लाई कर चुके हैं, उनका सिलेक्शन हो गया था, उन्होंने काम करके देखा है, अब वो अपना एक्सपीरियंस बता रहे हैं कोरा पे। तो वहाँ पर जाकर भी आप यहाँ पर हेल्प ले सकते हो। पहली चीज़ मैंने लिंक्डइन बताई थी, वो भी आपको करना है, because वहाँ से ही आपको यहाँ पर पता चलेगा, क्योंकि ये अभी बोल रहे हैं कि यहाँ पर आपको ये अपॉर्चुनिटी वो मिलेगी, बट असल, अ, कितना क्या एक्सपीरियंस है वो वही बता सकता है एक बंदा जो इस प्रोसेस से गो थ्रू हो, मतलब इस प्रोसेस से पूरा गया है, ठीक है, वही बंदा वो चीज़ आपको बता सकता है। तो एक बार वो चीज़ आप, अ, गो थ्रू कर लो। स्पेशली मैं किस केस की बात कर रहा हूँ, इस वाले केस में, अ, जो कि है आपका, अ, जो इन्होंने हायरिंग निकाली है, अ, ये TCS off campus hiring for year of passing 2022, 20 और 21। तो मैं इसकी बात कर रहा हूँ जिसमें eligibility B B Tech, M Tech, M E, M C, M S C है, इसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो अब बात करते हैं जो कि मैंने सेकंड अपॉर्चुनिटी की बात करी थी, जो कि Graduation वाले बच्चों के लिए है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि अब हम B C A, B S C I T के बच्चे हैं, हम I T related degree के बच्चे हैं, क्या हमें इसमें अप्लाई करना चाहिए? तो यार देखो, ये जो है ये अलग चीज़ है, ये IT से रिलेटेड अगर आपका काम करना की इच्छा है तो ये वो चीज़ नहीं है यार, ठीक है। अगर आप यहाँ पर लॉगिन करोगे, इनका जो एप्लीकेशन प्रोसेस है, तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक here करोगे, लॉगिन के प्रोसेस पर जाओगे, तो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, यहाँ पर आप जैसे ही रजिस्टर करोगे तो ये IT related job profile नहीं है, ठीक है। तो अब अगर आप यहाँ पर जाओगे, मतलब वो जो काम आप सोच रहे हो कोडिंग वगैरह वो सब आपको नहीं मिलेगा, because ये सब के लिए है। तो यहाँ पर दो आपको इन्फॉर्मेशन, जब आप रजिस्टर नाउ पे क्लिक करते हो दो चीज़ें मिलती हैं, IT plus business process services. तो ये कौन सी है? ये BPS वाली हायरिंग है, TCS BPS hiring, जो फ्रेशर को हायर कर रही है Graduation बच्चों को। तो यहाँ पर अगर आपको फिर बिजनेस प्रोसेस सर्विसेज, जो बिजनेस कैसे काम करता है उसमें जो बिजनेस पूरा प्रोसेस होता है सर्विसेज, उस सेक्टर में आपको जॉब मिलेगी, ठीक है। तो अगर आपका इंटरेस्ट है कि भाई मुझे इसमें जाना है तो ही इसमें अप्लाई करना, नहीं तो कोई अप्लाई मत करना। अगर आपका है कि भाई मैं B C B S C I T का बच्चा हूँ, मैं तो IT से रिलेटेड चीज़ में ही जाना चाहता हूँ, कोडिंग से रिलेटेड ही जाना चाहता हूँ, तो इसमें अप्लाई मत करना। भाई बहुत ऐसी कंपनीज हैं जो कि अच्छा आपको पैसा भी देगी, प्लस आप, आपका करियर के लिए वो चीज़ अच्छी होगी। बस TCS कंपनी का नाम सुन के मतलब अंधाधुन बस अप्लाई मत कर देना इसमें, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे आप देखोगे, आप वेबसाइट देखोगे जाके और आपको लगेगा कि यार टीसीएस ने हायरिंग निकाल दी है, बस अब अप्लाई करना है। तो ऐसा मत करना, पहले आप डिसाइड कर लो कि आपको किस फील्ड में जाना है, वो बहुत इंपॉर्टेंट एक चीज़ है, उसको नेगोशिएशन मत करना उसमें, क्योंकि अभी आपको लग रहा होगा हाँ चलो ठीक है अप्लाई कर देते हैं, अभी जॉब मिल जाती है वो ठीक है, बट तीन चार साल बाद में आपको ऐसा ना हो कि यार मैंने अपना टाइम वेस्ट कर दिया, ठीक है, बिकॉज पैसा ठीक है but time is more important, ठीक है, और पैसा भी कोई इसमें इतना ज़्यादा नहीं मिलने वाला टीसीएस में, ठीक है। तो बहुत अदर ऑप्शंस हैं, आप उनको एक्सप्लोर कर सकते हो, इसको स्किप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, स्किप कर सकते हो, कोई दूसरी अपॉर्चुनिटी ले सकते हो। बहुत आईटी कंपनीज हैं उनमें ट्राई कर सकते हो, ज़रूरी थोड़ी है हमें कुछ बड़ी सर्विस बेस्ड कंपनी में ही जाना है, टीसीएस, विप्रो, इन्फोसिस, हमें इनमें ही जाना है। और भी बहुत कंपनीज है भाई, वहाँ पर आपको सीखना मिलेगा। कोई भी फील्ड चूज़ करो और फिर वहाँ पर उसमें जाओ, अप्लाई करो, लिंक्डइन पे जाओ, बहुत सारी जॉब्स अवेलेबल है, तो वहाँ से जाके अप्लाई करो, ठीक है। तो तब तक के लिए चलते हैं। This is Tushar Badeewal signing off.